इद मुपार गया है तो दोस्त आजके इस वीडियो में हम बात करने वाले है इस फिलम के Overseas Markit के कलेक्शन के बारे में साथ ही जानेंगे कि इस फिलम को Overseas Markit में कितने स्क्रीन पर रिलीज के गया है और यह फिलम अपने पहले दिन Overseas Markit से किन रुपे का कलेक्शन कर रही है तो दोस्ता आपको बता दे कि रादे और मोस्ट बाउंटेड भाई फिल्म को इंडिया में तो रिलीज नहीं किया गया लेकिन दोस्तो इस फिल्म को ओवर सीज मार्केट में काफी बढ़ी तरीके से रिलीज किया गया है जियाँ दोस्तों अब बात करें इस film के screen count के बारे में तो दोस्तों आपको बता दे कि इस film को गल्फ कंट्री में total screen मिले हैं लगबग 350 वहीं इस film को USA में release किया गया है लगबग 200 screen पर और दोस्तों आपको बता दे कि इस film को Australia में लगबग 83 screen मिले हैं साथ ये इस फिल्म को UK में लगबग 75 स्क्रीन पर रिलीस के गया है और दोस्तो इस फिल्म को New Zealand में लगबग 25 स्क्रीन पर रिलीस के गया है दोस्तो इसी के साथ इस फिल्म को Total स्क्रीन में लगबग 733 जीहां दोस्तों इस फिल्म को Overseas Market में लगबग 733 स्क्रीन पर रिलीस के गया है और दोस्तों गर बात करें इस फिल्म के पहले दिन के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म को आज पहले दिन रिलीस होते ही काफी बढ़िया ओपनिंग देखने को मिली है जीहां दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म के Overseas Market में जो मौरनिंग के सोच थे वो लगबग हाउसपुल देखने को मिले वहीं इस फिल्म के आफटरनून के सोच थे वो भी लगबग पूरी तरह सा हाउसपुल थे और दोस्तों भी तक जो डाटा सामने निकल कर आया है उसके मुताब कि इस फिल्म अपने पहले दिन लगबग 11.000 रुपे का कलेक्शन कर रही है कि आपको क्या है लगता कि यह फिल्म ओबर सीज मार्केट में लाइफटरम कलेक्शन कितने रुपे का कर सकती है हमें पिरा कमेंड बॉक्स में ज़रू बताएं और रादे फिल्म के डेली डेवाइस बॉक्स ओपिस कलेक्शन जानने के लिए हमारे और आपके इस चैनल को सब्सक्राइब परना ना भूले है मैं मिलता हूँ आप सकले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद